हालो एव्रिवन गुड मॉर्निंग वेल्कम एक टो पर्चम कल संदे था तो हमने कुछ डिसकस किया था आज हम डिसकस करने वाले हैं 18th and 19th of December के करेंट अफ़ेर्स और सबसे पहले हम बात करेंगे आज के इंपोर्टेंट डेस के ऊपर तो 18th of December को हम दो इंपोर्टेंट डेस सेलिब्रेट करते हैं पहला है इंटरनेशनल माइग्रेंट से और डूसरा माइनॉर्टी राइट से इन इंडिया तो इन दोनों दिनों के बारे में बात करेंगे और आज मतलब 19th of December को गोवा लिबरेशन दे है क्योंकि पूर्टगालों से आज ही के दिन 19 दिसंबर को गोवा को आजादी मिली थी तो तीनों दिनों के बारे में हम बात करेंगे इसके अलावा अगर आज के क्लास का पीडिएफ आपको चाहिए है तो टेलीग्राम पे मिल जाएगा टेलीग्रा से पीडिएफ डाउनलोड करने में तो वो हमारे एप्लिकेशन से भी पीडिएफ को डाउनलोड कर सकता है चीक है तो सबसे पहले बात करते हैं गोवा लिबरेशन दे के बारे में तो हमें पता है कि 19th century में अगर बात करते हैं हाला कि पॉर्चुगल्स लोग जो थे पुर् वंदीब, गोवा इन सभी एरियास में जो है वो पॉर्चुगल्स की कॉलोनी प्रेजेंट थे जब हम 1947 में आजाद हो गए थे उसके बाद भी गोवा जो था वो पॉर्चुगल्स के अंडर में था चीक है इसके बाद हमारे द्वारा एक उपरेशन विजय शुरू किया ग और वो दिंन कौन सा ठाहिम निज डिसम्बर का Agora 1961 में इसलिंए मुनिस दिसमर को हम गोवा लिलिब्रेशनदे सह टेए ठीके 1961 में भारत का एक अभिन हिस्सा बना था अगर या बारे में बात करते तो आप यहां पर भारत के मैप में देखेंगे गोवा गल्यार तो सब्सें तो आइरन एज से ही गोवा में रूल रहा है अगर हम मीडियेवल इस्ट्री में बात करते हैं तो विजयनगर एम्पायर बह्मनी सुल्तान वहां पर गोवा में रूल करते थे और जब बीज़ापुड के सुल्तान गोवा में रूल कर रहे थे उस समय ही पॉट्चुबल ने को इन्वेज किया था कॉलोनीज बना के और रहना शुरू किया था गोवा को एक राज्य का दर्जा यह स्टेट हुड हम देखें तो 1987 में मिला था और गोवा स्टेट हुड डे हम 30th में को मनाते हैं तो दो अलग अलग दिन है एक गोवा लिबरेशन दे है जब गोवा को पॉ गोवा स्टेट हुड दे मनाया जाता है गोवा की कैपिटल क्या है पंजी है यहां आप देखेंगे यहां पर आपको पंजी देखने को मिलेगी गवर्नर पी एस श्रीधरन पिल्ले है और चीफ मिनिस्टर प्रमूत सावंध जी है और गोवा के तीन बार रहे मुखमंत्री मनोहर पारिकर जी के नाम पर गोवा में सेकेंट एरपोर्ट भी बनाया गया है जिसको आप मोपा इंटरनेशनल एरपोर्ट भी बोल सकते हैं या मनोहर पारिकर एरपोर्ट के नाम से भी आप इसको जानते हैं चलिए नेक्स्ट बात करते हैं Minorities Rights Day in India अल्प संक्यक माइनोर्टी मितलब होते हैं अल्प संक्यक अगर आप हमारे Constitution में देखेंगे तो कहीं पर भी Minority Assess Define नहीं है लेकिन Minorities के अधिकारों के बारे में जरूर चर्चा की गई है और यह बाते आपको Article 29 और Article 30 में देखने को मिल जाएंगी तो अगर हम बात करते हैं Minority Rave Program के बारे में इसे National Commission for Minority के दुआरा मनाया जाता है celebrate किया जाता है नई दिल्ली में National Commission for Minority 1992 में सेट अप की गई थी 1992 में National Commission for Minority को सेट अप किया गया था और इनके अंतरगत पहले पांच ऐसी community थी जिनको Minority Declare किया था मतलब अल्पसंक्यक बताया किया था वो पांच community कौन कौन से थी Christian, Muslim, Sikh, Jui and Buddhist लेकिन 2014 में Jain को भी जो है वो Minority Declare किया इस तरीके से आज हमारे देश में 6 Minority Community है इनके राइट्स के लिए इनके ऊपर चर्चा करने के लिए काम करने के लिए National Commission for Minorities को 1992 में बनाया गया था और 18 December को मतलब 18 December 1992 को United Nation ने एक resolution पास किया था और adopt किया था कि जो Minorities है उनके भी fundamental right को protect करने की जरुआत है उनके linguistic, religious values, उनके culture को promote करने के लिए 18 December को Minority Right Day celebrate किया जाता है अगला दिन देखते हैं हम International Migrants Day हमें पता है पूरे वर्ल्ड में चाहे भारत हो भारत में भारत में बहुत सारे migrant आते रहते हैं भारत के कही सारे लोग दूसरे देशों में ऐसा migrant worker जाते रहते हैं तो पूरे देश में ही आपने देखा हुआ कि माइग्रेशन चलता रहता है जॉब के लिए फैमिली शिफ्ट हो जाती है तो दिसम्बर 18 में United Nations General Assembly के दौरा डिसाइड किया गया कि जो migrant workers होते हैं जो migrant people होते हैं उनके अपने rights होते हैं उनका भी contribution होता है तो उन्हें याद करने के लिए 18 दिसम्मर को International Migrants Day celebrate किया जाता है और 1990 में यहाँ पर United Nations General Assembly के दौरा इस resolution को accept किया गया था तो तीन important day हमने देख लिए हैं अब बात करते remaining news के बारे में न्यूस स्टार्ट करने से पहले चोटी सु जानकारी और दे देती हूं मैं आपको कि पर्चम के application पे पर्चम के application आपको प्ले स्टोर से मिलेगा उसमें आपको SSC का course मिलेगा individual course भी है और आपका complete package भी है test series के साथ जिसमें beginner और advanced level पर test series available है अगर आप SEC को course purchase करना चाहते तो आप वहां से purchase कर सकते हैं उसके लिए आपको Pooja 10 code का use करना पड़ेगा जिससे आपको additional 10% का off मिल जाएगा चलिए start करते हैं आज का session सबसे पहले है Neeraj Chopra हम सभी को पता है Olympics में अभी Tokyo Olympics जो हुए थे उसमें इन्हों ने jevelin throw मतलब भाला फेक में gold medal लाकर दिया था तो Neeraj Chopra become the most written about athlete in 2022 तो 2022 पे सबसे अधिक जो document क्लिखे गया है या सबसे अधिक जो post किये गया है किसी person पे athlete में तो वो कौन है Neeraj Chopra है और इन्हों ने Jamaica के जो athlete है Usain Bolt उन्हें replace किया है इस list में तो according to the world athletes Tokyo Olympic gold medalist jevelin throw Neeraj Chopra of India was the most written about track and field athlete in 2022 displacing the Jamaica legend Usain Bolt from the top list चीक है इतनी चीज़े clear होगी इनके उपर 812 article publish हुए है 2022 में Neeraj Chopra जो है बहुत ही successful athlete रहे है क्योंकि यह दूसरे number पे अगर देखा जाए तो यह overall second Indian बन गा है जिन्होंने world medal जीता था इसके पहले Anju Bobby George ने bronze medal जीता था women's long jump 2003 में और अब world athlete championship में silver medal जीतने वाले कौन बन गया है Neeraj Chopra बन गया है और इस second Indian जिन्होंने world athlete में कोई medal हासल किया है ठीक है इसके अलावा last अभी बात करते है इस साल हमने दो महीने पहले ही discuss किया था नीरा चोप्रा जो पहले athlete बने थे जिन्होंने diamond league final खेला था ठीक है first athlete from India to win the diamond league final in this year चलिए अगले person के बारे में बात करते है एंश जैशंकर जी जैसा कि आप लोग को पता है United Nations security council ठीक है उसमें आपको यह बात बिल्कुल clear हो चुकी है कि 15 member होते हैं 5 permanent होते हैं और 10 temporary member होते हैं दो-दो साल के लिए appoint किये जाते हैं तो अभी भारत जो था वो UNSC का temporary member था और भारत की जो प्रेसिदेंसी थी है भारत का जो 10 और तो 2 साल का वो 31 December को खतम होने वाला है 31 December को खतम होने वाला दिसंबर महीने की जो प्रेसिदेंसी है वह भारत के पास ही है मतला प्रेसिदेंसी कौन कर रहा है भारत कर रहा है जैशंकर कर रहा है तो यहां पर उनी से रिलेटेड छोटी सी न्यूज है कि for which term India candidate for UNSC has been declared by the external affair minister जैशंकर जैशंकर जी के द्वारा भारत को जो टेंप्रेसिदेंसी देने की बात की जारी है वो कब के लिए की जारी है तो आंसर हो जाएगा 2028-29 के लिए भारत जो है वो अगें नॉन पर्मनेंट मेंबर रहेगा UNSC का इसके पहले भारत 1950-1951, 1970-1978, 1972-1973, 1977-1978, 1984-85, 1991-92, 2011-2012 और 2021-22 इतनी बार UNSC की जो है नॉन पर्मनेंट या प्रेसिदेंसी होती है या मेंबर्शिप होती है वो उसने होल्ड की है चेक इतनी चीज़ है? चलिए नेक्स्ट बात करते हैं इरान रिमूब फॉम यून कमिशन और स्टेटस ऑफ व्यूमन अब देखिए का यहां पी उनाइटी नेशन में एक वोटिंग होई थी क्योंकि मैं आपको थोड़ी सी बात बताना चाहती हूँ कि जो यून, मतलब यूनाइट नेशन कमिशन और स्टेटस ऑफ व्यूमन होता है कमिशन है यूनाइट नेशन के अंदर ही काम करने वाले एक ग्रुप है जिसके अंतरगत 45 कंट्रीज है जिसके अंदर कितनी कंट्रीज है, 45 कंट्रीज है और एक कंट्री के पास एक एक करके प्रेसिडेंसी आती है और प्रेसिडेंसी चार साल के लिए होती है प्रेसिडेंसी कितने साल के लिए होती है यहां पर आपने देखा कि इरान में जो प्रोटेस्ट चल रहे थे, हिजाब को लेकर हो गया या फिर इरान में जो महिलाएं प्रोटेस्ट कर रहे थी तो उसकी अगेंस्ट, USA ने आवाज उठाई और USA ने कहा कि यहां पर जो प्रेसिटेंसी है वो इरान को नहीं मिलनी चाहिए और UN की एक रिपोर्ट आती है उसमें कहा गया है मार्ट दोहजार इकीस में इरान वुमेन एंड गर्ल्स आर ट्रीटेट लाइ सेकेंड क्लास सिटेजन UN की रिपोर्ट में कहा गया है कि इरान की जो महिलाएं है उनको ऐसे टीच किया जाता है जैसे कि वो सेकेंड क्लास सिटेजन है तो उस केस में इरान के पास यहां पर United Nation Commission on Status of Women की Presidency तो होनी ही नहीं चाहिए और US के दोरा प्रपोजल दिया गया to remove with immediate effect the Islamic Republic of Iran from the Commission on the Status of Women चेक है तो यहां पर इसलिए इसे हटा दिया गया है इरान को इरान के पास चाहर साल की Presidency थी 2022 से 2026 तक की चेक है और यह जो Commission इसमें 45 मेंबर होते है और जो Presidency होती है वो चाहर साल के लिए होती है इरान की Capital तहरान है, Currency Real है और President Ibrahim Raisi है और हाला कि यहां पर आप देख सकते हैं कि US और इरान का काफी लब्मे समय से Cold War भी चल रहा है नेक्स्ट बात करते हैं, Denmark get a new Collision Government with Mettey Fredrickson as Prime Minister तो देखें ऐसा नहीं है कि भारत में ही गठवंदन की सरकार होती है गठवंदन की सरकार का क्या मतलब होता है, जैसे कि कोई एक राज है उसमें आपको election हो रहे हैं और election में जो party जीत थी उस party के leader को हम CM बना देते हैं लेकिन कई बार अगर कोई party majority हासिल नहीं कर पाती कोई party हमाल लेते हैं, कोई party उसको 40 seat चाहिए है majority अपनी सरकार को बनाने के लिए और इसके पास 35 seat है तो वो क्या करती है, दूसरी party के साथ क्या कर लेती है collision कर लेती, गड़ बंदन कर लेती है और दो parties मिलके एक सरकार को run करती है तो ऐसा भारत में नहीं होता, ऐसा और भी देशों में होता और गएक एक एक्जामपल है डैन्मार्क ठीके तो डैन्मार्क की प्राइम मिनिस्टर डैन्मार्क की प्राइम मिनिस्टर थी कौन थी, मैटे फ्रेडिक्सन थी, ठीके जून 2019 में ने चुना गया था लेकिन उसके बाद एक नवंबर को बापस से इनृटर हो गए हैं डैन्मार्क में और कोई भी PARTY-Majority हासिल नहीं कर पाए तो तीन PARTY ने मिलके कौन कौन से Liberal Party, Social Democratic Party और Moderate Party ने मिलके यहाँ पर डैन्मार्क में गवर्मेंट बनायी है और यह जो गवर्मेंट का TENIOR होता है वो कितना होता है यहां पर Parliament जैसे का हमारी देज़काon 5 साल का होता है वैसरे यहां पर क्या होता है यह जो जो डैनिश Parliament होती है उसको आप iki Ren adalah और इसका जो टैनियर होता है वढ Chopin हागान और के यहां पर जैनिय्स क्रोन तो डैन्मार्ट की जो नई प्राइम मिनिस्टर बन गई है वो कौन बन गई है फिर से बन गई है मैटे फेडरिक्सन नेक्स्ट पाइएम मतलब अटल इनोमेशन मिशन के बारे में भी जरूर सुना होगा तो इन तीनों संस्थाओं के द्वारा मिलके यूथ कोलैब चलाया जाता है यूथ कोलैब के शुरुआद 2019 में UNDP पार्टनर विद अटल इनोमेशन मिशन और नीति आयोग के सहीयोग से किया गया था तो इसका फिफ्ट नंबर का एडिशन हो रहा है पांचवे नंबर का एडिशन यूथ कोलैब का कंड़क्ट कराया जा रहा है इसके अंतरगत क्या किया जाता है जो यूथ होते है जो यूथ होते है उनको इन्वाइट किया जाता है और कैसे क्योंकि इसका रोल क्या है कि जो आपके यूथ है, जो स्टार्ट अप है, वो किसी भी देश के जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स की टारगेट है उनको अचीव करने में और उस देश की जो GDP उसको इंप्रूब करने में मदद करते हैं इसलिए यहां पर 5th number के एडिशन को यूथ को लैप को बिलाया गया है, इसका एडिशन हो रहा है और इस एडिशन को लॉंच किस ने किया है, चिंतन वैशनव ने और चिंतन वैशनव के होने है, मिशन डारेक्टर अटल इनोवेशन मिशन के, चेकिए, नेक्स्ट है, एम्स दिल्ली का फॉर्मेशन अगर हम देखते, 1956 में हुआ था, 1956 वही समय जे फजल अली कमीटी की रेपोर्ट आई थी और उसके बाद छवदा अलग अलग राज्यों का फॉर्मेशन हुआ था, तो 1956 में एम्स का भी फॉर्मेशन हुआ था, और एम्स जो है, वही मिनिस्ट्री जो के राड़ की बास, वही मिनिस्ट्री निवाज जो के डार्कटर है, एम्स दिल्ली के और इसमें स्ट्रिक्ली कहा था, जो डॉक्टर है, प्रमनेट स्टाफ है तॉर सिक्यर्टी स्टाह है, फो स्मोकिंग नहीं करेगा टेबेको का यूज नहीं करेगा, hospital premises के अंदर अगर ऐसा करते हुए पाया जाता है तो वो punishable offense होगा, इसके अलावब प्रेमाइस के अंदर जो patient आते हैं, patients के रिलेटिव आते हैं, उनके लिए भी प्रेमाइस के अंदर smoking करना या टेबेको का यूज करना अलाओड नहीं और 200 रुपीज, ऐसा AIMS के director, Dr. M. Shrinivas ने कहा है, next बात करते हैं, COP15 के बारे में, COP15 के बारे में थोड़ी से चर्चा कर लेते हैं, COP15, Biodiversity Conference in Montreal, Canada, Montreal कहा है, Canada में, तो यहाँ पर 29 नई species को अंदर थ्रेट, IUCN की red list में शामिल किया गया है, ठीक है, 29 नई Species में भारत की, जिनको IUCN की red list में शामिल किया है, मतलब red list of threatened species जो है, उसको update किया गया है COP15 में, जो कि Canada, Montreal में, Montreal, Canada में हो रही थी, अभी International Union for Conservation of Nature red list of threatened species, जिसको IUCN red list भी कहते हैं, या इसी को आप rate data book के नाम से भी जानते हैं, इसका formation 1964, 1964 में हुआ था, 1964 में हुआ था, और यह data book आपको बताती है कि पूरे world में कौन-कौन species है, उनका क्या biological status है, मतलब वो threatened है, endangered है, extant हो चुकी है, ठीक है, यह जानकारी देते हैं, तो यहाँ पर मैं आपको तीन species के बारे में बता रही हूँ जिनको IUCN की red list में शामिल किया है, जो भारत के कुछ इलाकों में एक मात्र लोकेशन पर आपको यह frog देखने को मिलेगा, इसे endangered category में शामिल किया गया है, next है, अंडबान की smooth hound shark, शार्क, तो यह जो smooth hound shark है, इसको vulnerable list में शामिल किया गया और यह अंडबान में पाई जाती है, next बात करते हैं, यह है, yellow himalyn petali plant, basically इसको जंगली लहसुन के न हमालाई के reason में, भूतान, चाइना, Myanmar, Nepal और पाकिस्तान में आपको यह plant देखने को मिलेगा, next बात करते हैं, फीपा, 18th of December को FIFA World Cup था, final था, ठीक है, अब अगली FIFA के बारे में बात करते हैं, 2026 के FIFA के बारे में, तो 2026 का FIFA World Cup होगा, वो कहां पर होगा, तो वोगा आपका Canada में मेकसिको और USA, तो कैनेडा, मेकसिको और USA में, 2026 का FIFA World Cup खेला जाएगा, फिर आप देख रहे होगे कि 2026 लिखा हुआ बाजू में जो है, वो मोरक को लिखा है, अब यहां पर क्या होने वाला है, उसके उपर भी चर्चा कर लेते हैं, लेकि सबसे पहले मोरक को की location हम मैप मे समझेंगे, यह हमारा World Cup मैप है, इसमें नौर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका, और आस्टेलिया, यूरेशिया, यूरोपरेशिया, उसके बाद आप यहां देखेंगे, अफरीका, अफरीका कॉंटिनेंट, जिसको आप डार्क कॉंटिनेंट भी कहते हैं, इस अफरीका कॉ अफरीका कहते हैं, आज तो अलग-अलग देश है यहां पर लेकिन आज से अगर आप बात करते हैं, 19th century, 18th century के बारे बारे तो यहां पर दो इंडिविज्वल यहां पर प्रोविंस हुआ करते थे, एक था नटाल प्रोविंस, चीक है, तो यहां इस नटाल प्रोविंस में कौन रहा करता था, महात्मा गांधी रहा करते थे, ठीक है, तो महात्मा गांधी जी की बायग्राफी मैंने आप लोगों के लिए कर आए, क्योंकि लंबे समय से डिमांड थी, तो इसका पार्ट वन आज आपको मिल जाएगा, तो तो पार्ट वन में मैंने क्या discussion किया है, प 1915 तक जब तक वो भारत बापस निया थे, तब तक मैंने पार्ट वन में डिसक्स किया है, सेकेंड होगा 1915 से लेके 1947 तक इसको हम पार्ट 2 में डिसक्स करेंगे विथ MCQ, तो अगर आपने नहीं देखा है, अब देख लेना, आज आपको ये मिलेगा, और अगर आप बाद म अगर बात करतें तो कतर बें फीफा वर्ल्ड कुप चल रहा था, तो फीफा में जो फीफा के प्रेसिजेंट है, उनका नाम क्या है, गिन्नी इंफेंटीनो है, उनोंनों रिसेंट्ली अनौंस किया है कि जो नेक्स्ट, मतलब 2023 में, 2023 में मोरक्को में फुटब बाल जितने ही कर रही है 11 फरवरी 2023 में फुटबॉल क्लब खेला जाएगा वर्ल्ड क्लब और मुरग को इसको तीसरी बार होस्ट करने वाला है 2013 में भी 2014 में भी होस्ट किया था अब 2022 में भी 2023 में भी इसे होस्ट करने वाला है अगर हम लास्ट टॉनरमेंट के बारे में बात करते हैं तो लास्ट एडिशन जो था वो UAE में खेला गया था और इसमें इंगलेंड का जो फुटबॉल क्लब है चलसा उसने इसको जीता था ठीक है और यहां पे जो गिनी इंफिंटिनो है जो कि प्रेसिडेंट है फीपा के अगर वर्ड कप के बारे में बात करते तो अलग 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 आपको फुटबॉल के क्लफ देखने को मिलेंगे और इन क्लब के बीच में जो चैंपियंशिप होती है उसे ही हम फीपा क्लब वर्ल्ड कप कहते है इसके शुरूआत ब्रेजील ने की थी और 2000 में इसके विजेतर टीम कौन सी रही है सबसे सक्सेस्फुल टीम कौन सी रही है तो वो रियल मैडरिट रही है जो कि स्पेन का क्लब है और इसने मैग्सिमम फोर टाइम फीपा क्लब वर्ल्ड कप को जीता है अगर हम करेंट चैंपियन देखते तो और भी मैंने बताया कि लास्ट तो यह जो ट्रॉफी है यह FIH व्ल्ड कप 2023 में होने वाला है उसी की ट्रॉफी है आएच की पर चरचा करते है इस्पोर्ट मिनिस्टर अन्वराग ठाकूर अन्वील होकी वर्ल्ड कप ट्रॉफी तो जो हमारा FIH Men's World Cup होने वाला है जो कि राउल केला और उडिसा में खेला जाएगा भुबनिश्वर में खेला जाएगा 2023 में तो इसकी जो ट्रॉफी यह विनिंग ट्रॉफी उसको अन्वील किया है अनुराग ठाकूर जी के द्वारा कहां पर मेजर ध्यान चंदर नेशनल स्टेडियम जो कि आपको नई दिल्ली में देखने को मिलेगा अब यह ट्रॉफी जो है तेरा अलग अलग राज्यों से और यूडियन टेरेटरी से बुझरेगी और उसके बाद 25 दिसंबर को यह कहां पहुंचेगी उडिसा में पहुंच जाएगी त्रॉफी कहां-कहां से गुजरने वाली है कहां-कहां यात्रा करेगी है तो बेस्ट को जब दे कर रहा है भुबनिश्वर और राउल केला कर रहा है और इसके लिख अलग से आप देखेंगे कि स्टेडियों भी कं श्राक्ड किया गया है विर्सामुंदा हॉकी स्टेडियम एन राउलकेला में इसे खेल कहें जाएगे जाएग बा story बुझर होके ब्लूट कप अब है surface water and ocean topography, चेके surface water and ocean topography जो है SWOT का नाम है और इसको NASA, मतलब जो USA की space agency है और France की space agency, दोनों मिलके इस mission को launch करने वाले हैं चेके, और इस mission का काम क्या होगा, survey earth water, SpaceX Falcon 9 की मदद से इस rocket को launch किया जाएगा California, USA से इसको launch किया जाएगा और इसका life होगा, मतलब इस mission का, यह 3 साल का होगा अब यह mission क्या करेगा, तो यह mission क्या करेगा, हमारा जो earth surface है between 78 degree south से 78 degree north का जो latitude है उसके बीच में जितने भी water body है, उनका survey करेगा, हमारे पुरे world में जितने भी fresh water lakes है यह water lake से कितनी large है, कितने वड़े एक area में है, और जो नदियां है, वो कितनी wide है, यह इन सब चीजों का survey यहाँ पर किया जाएगा तो according to the NASA, SWOT will cover the entire earth surface between 78 degree south to 78 degree north latitude at least once every 21 days तो हर 20 दिन में पुरा survey किया जाएगा और data प्रवाइट किया जाएगा earth station पे It will provide data on more than 95% of the world lake, larger than 15 acres, 15 acres में पूरी world की lakes फैले हुई है, उन सब का भी survey करेगा यह बताएगा कि ocean की depth कहाँ पर कितनी है, मतलब ocean topography को भी यहाँ पर इस satellite, इस survey mission के दौरा, इस international mission के दौरा, जानकारी खटा किया जाएगा तो NASA के दौरा और France की Space Agency के दौरा यह combined mission है SWOT, अगर हम NASA के बारे में बात करते है, National Aeronautics and Space Administration है, अमेरिका गवर्मेंट के दौरा चलाई जाने वाली एक Space Agency है, और इसकी स्थापना 1958 में हुई थी, जिसका एक ही मक्सद है, आउटर स्पेस को और earth atmosphere को explore करना, अब NASA, जैसे कि ह हमारे यहां पर किसी rocket को launch करते हैं, आप हमेशा सुनते हैं कि Satish Dhawan Shri Hari Kota से हम पने rocket को launch करते हैं, क्योंकि जहां station होगा, station हमेशा equator के पास और समुदर के पास बनाया जाते हैं, तो यहां पर NASA है, दो अलग अलग जगों से अपने rocket को launch करता है, एक है F. Kennedy Space Center, जो कि आपको Florida मे देखने को मिलेगा, और दूसरा है आपका One Days Work Space Force Base California USA में देखने को मिलेगा, NASA का head office आपको Washington DC में देखने को मिलेगा, वहीं इसके administrator कौन है, Will Nelson है, चलिए, यह last news, उसके बाद हम कुछ MCQ को देखते हैं, तो PNB Housing Finance opened Roshni branches to push its affordable housing financing system, तो Roshni scheme किसके दारा शुरू की गई है, तो PNB Housing Finance Limited की दौरा शुरू की गई है, नाम से समझ में आ रहा है कि अगर आपको कोई property खरीद नहीं है, घर का construction कराना है, ठीक है, plot को purchase करना है, plot को reconstruction कराना है, तो उसके against अगर loan लेना चाहते हो, उसके लिए loan लेना चाहते हो, तो PNB Housing Finance आपको loan provide करेगा, पांच लाग से लेक PNB Housing Finance की दौरा रोशनी ब्रांच इसको उपन किया जाएगा, अब यह PNB Housing Finance Limited, जो है, वो subsidiary company है, PNB Bank की, मतलब पंजाब National Bank की, इसका मतलब पूरी तरीके से operate किस से होगी है, RBI से होगी, PNB Housing Finance Limited, non-banking financial company है, मतलब एक NBFC है, NBFC जिसका head office आपको नई दिल्ली में देखने को मिलेगा, और इसके tagline देखेंगे घर की बाद, आप देख सकते हैं, घर की बाद इसकी tagline है, और इसके managing director और chief executive officer कोन है, गरीश जी है, तो यह आज के हमारे current affairs ते, अब बात कर लेते हैं, revision question के बारे में, पहला question है, India has received all 36 Indian Air Force, Rafael Aircraft, from the France recently, जैसा कि मैंने बताया था, 36 के 36 fighter jet हमको मिल चुके है, question है, पूछा जा रहा है कि जो Rafael Aircraft है, वो किस company के द्वारा design किये गए है, तो कल मैंने discuss किया था, आपको Dassault Aviation के बारे में, तो Dassault Aviation के द्वारा यहाँ पर यह aircraft तैयार किये गए है, next step, the government has granted GI, geographical indication tag, to Gumcha, recently Gumcha is product of which state, तो Gumcha जो है, वो Assam का product है, कहा का product है, Assam का project है, option C, correct हो जाएगा, अब recent में कुछ और GI tag दिये गए है, आप उनका screenshot ले सकते हैं, इनको एक बढ़ सकते हैं, चीक है, जूडिमार आई सभी जो paper हुए थे, उसमें question पूछा गया था, Assam का GI tag है, okay, next, which of the falling cities had made solar panel mandatory for the new homes to be built after 2025, ऐसी कौन सी city है, जिसने कहा है कि 2025 के ब solar panel mandatory होंगे, तो वो answer हो जाएगा, Tokyo, Japan, option D is the right answer, सूर किरन exercise, हम सभी को पता है कि सूर किरन exercise जो है, एक joint military training exercise है, इंडिया और नेपाल के बीच में होती है, और इस साल नेपाल में conduct हो रही है, कौन सा edition है, ये पूछा गया है, तो सूर किरन exercise का इस सोलवा edition है, 16th edition, option B is the right answer, next ह who has won the men's single title after defeating Indonesia Anthony Ginting at the season ending world tour final in Bangkok, तो world tour final में men's single का title किसने जीता है, तो ये title जीता है, विक्तर अक्सल सने, किसने जीता है, विक्तर अक्सल सने जीता है, जीता है, और अप्शन D बिलकुल correct है, this is question of the day, United Nation member states have removed which of the following country from UN women's right group recently, तो UN women's right group से किसे recently remove किया गया, है, United Nation के दौरा, Iran, Iraq, UAE, या फिर Syria, जो भी आपका answer होगा, आप हमें comment में दीजेगा, सही answer भी मैं आपको वहीं पर provide कर दोगी, okay, so मिलते हैं next session में, ऐसे ही कुछ नए का रेंट अपरस के साथ, take care and bye-bye.